हेलो फ्रेंड्स, लोटस एरवेदा इंडिया के प्रेग्नेंसी केर में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि बुद्धिमन शिशु चाहती है तो प्रेग्नेंसी में ये गलतिया ना करे ये जानकारी बताने से पहले मैं आपको ये बता दू कि आपने हमारे यूट्यूब चैनल लोटस प्रेग्नेंसी के को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले क्योंकि हम इसी चैनल के माध्यम से अपको प्रेग्नेंसी से संबंदित वो सारी जानकारिया लेकर आते हैं जिसे आप अपना कर आप वो आपका बच्चा स्वस्त रह सकता है प्रेग्नेंसी के दोरान हर महिला यही चाहती है कि गर में पल रहा शिशू दिमागी रुप से स्वस्त वो बुद्दिवान हो इसके लिए आपको बहुती आसान परन्तु महत्वपुन साउधनिया रखनी होगी जिससे आपका शिशू भी दिमागी रुप से तेज वो बुद्दिवान बन सके आईए जानते हैं यह आप कैसे कर सकती है आपका स्पर्ष शिशू के लिए बहुत फाइदेमन्द है अपने बेबी बम को सहलाईए वो बात करे क्योंकि आपका स्पर्ष शिशू के लिए जादोई असर करता है आपकी आवाज आपके वह शिशू के मजबुत जुड़ाव बनाती है गीत का शिशू के दिमागी विकस में बहुती विशेश योगदान होता है संगित सुनने से शिशू एक्टिव वह दिमागी रुप से तेज हो जाता है इसलिए मदुर संगित जो शोर शरब वाला ना हो वो सुने अपने खाने पिने का बहुत विशेश ध्यान रखे सिर्फ भूक मिटाने के लिए ही ना खाए ओमेगा थ्री से भरपूर खाना खाए ये शिशू की दिमागी विकास के लिए बहत जरूरी है अपने दिन चारिय को सयम मित रखे ज्यादा थकान वा नेन की कमे आपके शिशू को बेचेन वा तनाव गरस्त कर सकती है जिससे उसका दिमागी विकास बादित होता है अगर आप गरभावस्ते से संबंदित कोई भी सवल पुछना चाहती है तो कमेंट बॉक्स द्वारा पूच सकती है और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेर करना ना भूले साथ ही सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि हम इसी चैनल के माध्यम से आपको प्रेग्नेंसी से संबंदित वो सारी जानकारिया लेकर आते है जिसे आप अपना कर आप वो आपका बच्चा स्वस्त रह सकता है तो स्वस्त रहिए खोश रहिए धन्यवाद